हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? तो लॉकडाउन चल रहा है और हमने हमारे भांजे ने मिल करके ईशू राजपूत ने हमारे स्टूडियो तैयार किया है, जिससे हम इस लॉकडाउन के पीरियड में आप सब लोगों को पढ़ाएँ। तो स्टूडियो हमारा कैसा लगा? अच्छा लगा तो हमें कमेंट ज़रूर कीजिए। ये टेंथ में है जिसने ये स्टूडियो तैयार किया है। अभी कुछ दिन बाद वाइट बोर्ड का भी इंतजाम हो जाएगा। तो लॉकडाउन चल रहा है, स्कूल बंद है, क्लासेस बंद हैं। तो वो सभी बच्चे जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए हैं, आज हम उनको physics पढ़ा रहे हैं, चैप्टर फर्स्ट physics का। तो इलेवेंथ में जो भी तुमसे हुआ, अच्छे से पढ़े, अच्छे से नहीं पढ़े, तैयारी अच्छे से की थी या तैयारी अच्छे से नहीं की थी, वो सब भूल जाएं और बिल्कुल नई एनर्जी के साथ, नए तरीके के साथ physics में पढ़ना शुरू करें। ट्वेल्थ physics और और बहुत अच्छे नंबर आएंगे अगर एक एक कंसेप्ट को ध्यान से समझोगे।
स्टार्ट।
तो आइए शुरू करते हैं physics. बड़ा अच्छा सब्जेक्ट है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। इलेवेंथ में जो हुआ उसे सब भूल जाएंगे। हम physics में सबसे पहले जो पढ़ेंगे, हमारी यूनिट फर्स्ट होगी, जो हमें पढ़नी है फर्स्ट बुक में। physics की दो बुक हैं, फर्स्ट और सेकंड बुक अलग अलग हैं। तो हम पहले physics की फर्स्ट बुक में जो हमारी यूनिट फर्स्ट है वो है Electrostatic. Electrostatic ये हमको फर्स्ट यूनिट में पढ़ना है। असल में अगर Electrostatic की बात करें तो इस Electrostatic में जो हमारा चैप्टर फर्स्ट बनेगा, जो physics की एनसीईआरटी बुक में दिया होगा, वो होगा इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड्स। तो हमें ये पढ़ना है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड्स। मुझे पता है आप सब लोगों के पास बुक्स नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एनसीईआरटी की साइट पर जाना, ncert.com, और वहां से physics की फर्स्ट बुक को डाउनलोड कर लेना और ये फर्स्ट चैप्टर वहां से डाउनलोड करके इसको पढ़ना शुरू करना, फील्ड्स। तो असल में एक्चुअली अगर हम देखें तो physics में एक ब्रांच होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म ये सब कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अंदर है। हम जो भी पढ़ते हैं वो सब कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के दो पार्ट हैं। एक पार्ट कहलाता है Electrostatic, जो हमारी फर्स्ट बुक है, ये पूरी की पूरी फर्स्ट बुक इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पर बेस्ड है। इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के हमारी फर्स्ट बुक में दो पार्ट होंगे। पहले इंट्रोडक्शन चल रहा है, Electrostatic होगा एक, और दूसरा पार्ट होगा इलेक्ट्रोडायनामिक्स।
अब क्या क्या मतलब है? Electrostatic का मतलब है charge in rest, charge in rest, यानी कि हमारी फर्स्ट बुक इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पर बेस्ड है। इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के दो पार्ट होंगे, कुछ पार्ट में हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब हम वो सब चीजें पढ़ेंगे जिसमें चार्ज होगा इन रेस्ट, मतलब चार्ज रुका हुआ होगा, चार्ज फ्लो नहीं करेगा। कुछ दो तीन चैप्टर हैं जो हमें पढ़ने हैं, कैपेसिटर है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक चार्ज है, तीन चार चैप्टर हैं जो हमें पढ़ने हैं। उसके बाद हम दूसरा पार्ट अपनी फर्स्ट बुक में पढ़ना शुरू करेंगे जिसमें charge in motion, charge in motion, यानी कि हमारे पास में जो फर्स्ट बुक है physics की, बिल्कुल ध्यान से सुने, उसमें केवल एक ही पार्ट है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। उस बुक का आधा पार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक होगा जिसमें हम पढ़ेंगे चार्ज इन रेस्ट, अगर चार्ज रेस्ट में है, चार्ज रुका हुआ है तो क्या-क्या हो सकता है। फिर उसके बाद तीन चैप्टर पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोडायनामिक्स, और इलेक्ट्रोडायनामिक्स में हम पढ़ेंगे चार्ज इन मोशन की अगर वो चार्ज जो है मोशन में हो जाए, चलना शुरू कर दे तो क्या होगा। तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले अब हम पढ़ते हैं चार्ज। असल में बेसिकली चार्ज क्या है, तुमने टेंथ में पढ़ा है चार्ज। अगर हम चार्ज को देखें तो चार्ज क्या है, अगर इस चार्ज की डेफिनेशन पूछी जाए तो कुछ इस तरह से बनेगी, it is intrinsic, intrinsic property of matter, यानी कि मैटर की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। कैसी प्रॉपर्टी है मैटर की? इंट्रिंसिक। जैसे मास, अगर तुम्हारे पास में कोई मटेरियल है तो तुम देख रहे होंगे उसका मास जरूर होगा, ऐसे ही उसका चार्ज भी जरूर होगा। कोई भी बॉडी यूनिवर्स के अंदर जो भी तुम्हारे आसपास है, कुछ भी चीज तुम्हारे आसपास रखी हो, अगर तुम देखते हो कि उसके अंदर मास है, it means उसके अंदर चार्ज भी है। तो चार्ज क्या है? किसी भी बॉडी के अंदर की प्रॉपर्टी, चार्ज। चार्ज बहुत पहले डिस्कवर हो गया था। अगर इसकी डिस्कवरी देखें तो ग्रीक मैथोलॉजी में ये डिस्कवर हुआ था। ग्रीक मैथोलॉजी में लगभग 600 बीसी में हमने पढ़ा था। उन्होंने कुछ चीज़ों को रब करा, रबिंग करने के बाद उसमें कुछ अट्रैक्शन और रिपल्शन की प्रॉपर्टीज आ गई बॉडी में। तब उन्होंने देखा कि भाई ये जो अट्रैक्शन और रिपल्शन चल रहा है, ये अट्रैक्शन और रिपल्शन की वजह चार्ज है। तो इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है मैटर की। जैसे मैटर होता है, जैसे किसी भी मैटर के अंदर मास होगा, ऐसी मैटर के अंदर क्या होगा, चार्ज होगा। ये हम ध्यान रखेंगे। चार्ज ऑलवेज हैव मास। एक बात और याद रखनी है इसमें कि जो चार्ज जो होता है ऑलवेज हैव मास। हमेशा अगर बॉडी में चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, चार्ज है, तो उसमें मास भी होगा। अगर हम बात करें इस चार्ज के सिंबल की, कि हम जब पढ़ेंगे तो उसको कैसे डिनोट करेंगे, तो चार्ज को डिनोट करेंगे हम क्यू से। याद रखेंगे सभी बच्चे, नोट्स बनाते चलें। चार्ज मैटर के अंदर की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, और चार्ज को डिनोट करने के लिए हम क्यू यूज करेंगे। अगर हम चार्ज की एसआई यूनिट देखें तो चार्ज की एसआई यूनिट होगी, पढ़ रखा होगा टेंथ में सबने, कूलम, डिनोट करेंगे सी से, चार्ज की एसआई यूनिट। और हमने पढ़ा इलेवेंथ में कि कुछ क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी होती है, कुछ स्केलर क्वांटिटी होती हैं। तो चार्ज की अगर हम बात करें तो चार्ज होगी स्केलर क्वांटिटी। याद रखेंगे चार्ज कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी। तो चार्ज हर एक मटेरियल के अंदर होता है, आपके अंदर चार्ज है, जो जिस टेबल पे बैठे है उसमें चार्ज है, आपके पास पेन रखा है उसमें चार्ज है, कॉपी है उसमें चार्ज है। अब चार्ज क्यों है अगर हम इसकी बात करें तो तुमने पढ़ा होगा every body is made up of atom, ninth पढ़ा, टेंथ पढ़ा, every body is made up of atom and atom have proton पढ़ रखा है तुमने, electron and neutron, and electron proton have charge. अगर हर बॉडी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से बनी है तो इसका मतलब उसके अंदर क्या हुआ, चार्ज हुआ। अब भगवान ने कैसे बनाया, भगवान ने क्या करा, किसी बॉडी के अंदर इक्वल नंबर ऑफ प्रोटॉन डाले, इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन डाले, तो जिस वजह से वो सारा का सारा पार्ट क्या हो गया, न्यूट्रल। मान लो किसी के अंदर पाँच इलेक्ट्रॉन है और पाँच ही प्रोटॉन है, तो पाँच इलेक्ट्रॉन हुए, पाँच प्रोटॉन हुए, बराबर चार्ज हुआ, टोटल चार्ज कितना हो गया, पाँच इलेक्ट्रॉन का चार्ज था, पाँच प्रोटॉन का चार्ज था, बराबर कितना हो गया, जीरो। अगर माइनस का फाइव इलेक्ट्रॉन पर प्लस का फाइव प्रोटॉन पर, और टोटल चार्ज कितना हो गया, जीरो। इसलिए हमें कुछ पता ही नहीं चलता। तो every body have electron proton, every body have atom, and atom have electron proton, and electron proton have the charge, electron proton are the charge. हमें चार्ज के बारे में पता चला कि हर बॉडी के अंदर जो कि एटम से बनी है, एटम के अंदर प्रोटॉन, एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, और हमने नाइन्थ पढ़ रखा है number of electron is equal to number of proton, number of electron ninth में पढ़ा तुमने is equal to number of proton, यानी कि किसी बॉडी पर जितना नेगेटिव चार्ज उतना ही पॉजिटिव चार्ज, और कट करके कितना हो गया जीरो, यानी कि न्यूट्रल। हर बॉडी हमारे पास कैसी है, न्यूट्रल है। तो अगर हम देखें टाइप्स ऑफ चार्ज, तुमने पढ़ रखा है, मैंने भी बता भी दिया है, पेपर में पूछा जाए कि जो टाइप्स ऑफ चार्ज कितने होते हैं तो दो तरह के चार्ज होंगे, एक होगा पॉजिटिव चार्ज, एक होगा नेगेटिव चार्ज। दो तरह के चार्ज हो सकते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। तुमने पढ़ रखा है कि अगर दोनों दोनों पॉजिटिव चार्ज आपस में एक पास साथ आ गए हैं तो ये दोनों पॉजिटिव चार्ज रिपेल करेंगे। पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज अगर आ गया है तो ये आपस में अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव नेगेटिव है तो ये भी आप रिपेल करेगा, और अगर नेगेटिव पॉजिटिव है तो ये भी एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज तुमने पढ़ रखी थी, जो सेम चार्ज होंगे वो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, और अगर अपोजिट चार्ज होंगे तो वो एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तुमने पहले से पढ़ रखा है।
तो चार्ज जो है इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल, फिर से बता रहा हूं, पूछा जा सकता है पेपर में। And charge always have mass, ये भी तुम्हें ध्यान रखना है, चार्ज ऑलवेज हैव मास, यानी कि अगर किसी बॉडी में चार्ज आया, चार्ज कब आ सकता है? इलेक्ट्रॉनों की वजह से। अगर तुमने किसी बॉडी को इलेक्ट्रॉन दे दी, ये एक बॉडी है, तुमने इसको इलेक्ट्रॉन दे दिए तो इस पर नेगेटिव चार्ज हो गया। और अगर तुमने किसी बॉडी से, यहां पर हमने क्या करा, इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं, और अगर तुमने किसी बॉडी से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाल लिया तो उस पर नेगेटिव कम हो गया, तो उस पर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो किसी बॉडी को चार्ज करा जा सकता है, अगर तुम इलेक्ट्रॉन दे दोगे तो बॉडी पर नेगेटिव चार्ज आएगा, और अगर तुम इलेक्ट्रॉन ले लोगे तो बॉडी पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब अगर हम देखें चार्ज और मास में डिफरेंस कि भाई चार्ज और मास, चार्ज भी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, मास भी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, तो चार्ज और मास में क्या डिफरेंस होगा? सबसे पहली बात, चार्ज पॉजिटिव भी हो सकता है, चार्ज नेगेटिव भी हो सकता है, but mass is always positive, important बात है। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, अगर हम देखें मास जो है, मास का जो फॉर्मूला बनता है वो ये बनता है, आज तक तुम लोगों ने नहीं पढ़ा होगा बट अब से इसको पढ़ना पड़ेगा, V square upon C square. किसी भी बॉडी का एक्चुअल मास ये होता है, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर इस फॉर्मूले को देखें तो अगर कोई बॉडी मूविंग बॉडी है तो मूविंग बॉडी का मास ये होता है, यानी कि जैसे जैसे कोई बॉडी रेस्ट में है, अगर बॉडी किसमें, रेस्ट में, यानी कि v is equal to zero, तो पूरा टर्म जीरो, ये वन बचा तो एम एम नॉट के इक्वल हो गया। बट अगर कोई बॉडी चल रही है, स्पीड से चल रही है, तो जैसे जैसे वो बॉडी चलना शुरू होगी, जैसे जैसे वो बॉडी चलना शुरू होगी तो ये बहुत कम क्वांटिटी होगी। तो अभी तक तुमने इलेवंथ में क्या पढ़ा, कोई बॉडी चल रही है 100 मीटर पर सेकंड, 200 मीटर पर सेकंड, 500 मीटर पर सेकंड, इतनी स्पीड से तो चलती है। तो ये बॉडी और ये स्पीड ऑफ लाइट, तो v जो है स्पीड ऑफ लाइट के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा छोटा होता है। इस वजह से हम क्या कर देते हैं, v को नेग्लेक्ट कर देते थे, अभी तक यूज ही नहीं करते थे। जब इसको नेग्लेक्ट कर देते थे, जीरो बना देते थे, ये पूरा पोर्शन जीरो हो जाता। बहुत ध्यान से सुने, जब ये पूरा पोर्शन जीरो हो गया तो अंडर रूट वन बचा, तो m is equal to m naught ही हम अभी तक ले लिया करते थे। यानी कि आज तक हमने इतना पढ़ा, किसी भी मूविंग बॉडी का मास वही होता है एक्चुअली जो हम मानते हैं, बट ऐसा नहीं है। मूविंग बॉडी का मास इंक्रीज होता है, जैसे जैसे बॉडी की स्पीड बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे उसका मास भी बढ़ता चला जाएगा। हमें क्यों पढ़ना है? क्योंकि अब हम क्वांटम physics पढ़ने वाले हैं, और क्वांटम physics का मतलब है हम उसमें इलेक्ट्रॉन पढ़ेंगे, हम उसमें प्रोटॉन पढ़ेंगे। इलेक्ट्रॉनों की जो स्पीड होती है वो ten to the power six, ten to the power seven होती है। हम बीटा पार्टिकल देखेंगे जो कितनी स्पीड से चलते हैं, ten to the power eight से। अब अगर beta particle ten to the power eight से चल रहा है और लाइट ऑफ स्पीड भी लगभग इतनी होगी ten to the power eight में, तो ये फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा, और जब ये फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा तो ये वैल्यू कम हो जाएगी, और जब ये वैल्यू कम हो जाएगी तो मास पार्टिकल का बढ़ता चला जाएगा। तो हम ध्यान रखेंगे क्वांटम physics में कोई फर्क नहीं पड़ता, बट नॉर्मल physics में हम मास को रेस्ट के इक्वली लेते, जितना मास रेस्ट में होता था उतना मूविंग बॉडी का होता था, क्योंकि स्पीड ऑफ मोशन स्पीड ऑफ बॉडी कम होती थी, बट मास जो है चेंज हो सकता है। ये फॉर्मूला में ये बताता है कि अगर कोई बॉडी मोशन में है तो उसका मास क्या हो सकता है, चेंज। आज तक हम मास को कांस्टेंट मानते थे, but in quantum physics mass is not a constant, ये ध्यान रखेंगे। बट चार्ज की अगर हम बात करें, it is independent of speed, it is independent of speed. मतलब मास को कांस्टेंट बोल सकते हैं, but mass depend on speed. Mass को हम कांस्टेंट बोल सकते हैं, but mass is depend on speed, but charge is independent of speed. कोई चार्ज पार्टिकल, कोई भी नेगेटिव पार्टिकल, पॉजिटिव पार्टिकल कितनी भी स्पीड से जा रहा हो, चार्ज चेंज नहीं होगा, बट उसका मास क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। हमें ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट टॉपिक हमें पढ़ना है conservation of charge. Next topic हमारा एनसीईआरटी बुक में है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। कंजर्वेशन तुमने पढ़ रखा है, एनर्जी का लॉ पढ़ा, एनर्जी, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, यानी कि energy can not be created not destroy, can not be created nor destroyed. तो ऐसी चार्ज होता है, charge can not be created. अगर हम चार्ज की बात करें, जो चार्ज है हमारे पास में, charge can not be created, याद रखना है, चार्ज को ना तुम क्रिएट, क्रिएट कर सकते हो, ना बना सकते हो, ना ही तुम इसको डिस्ट्रॉयड कर सकते हो, ठीक। But it is transfer, it is transfer from one body to another body. तो चार्ज ना तो क्रिएट हो सकता है, याद रखेंगे, ना ही चार्ज को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, but it is transfer. Charge को हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं। यानी कि चार्ज एक बॉडी के अंदर है, ये चार्ज है इसके अंदर नेगेटिव पॉजिटिव, इसको हम ट्रांसफर करके इस वाली बॉडी में ला सकते हैं, बट चार्ज को कभी भी हम क्रिएट और डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। एक ऐसा समझ सकते हैं, मान लो एक सिस्टम है, एक आइसोलेटेड सिस्टम। कैसा सिस्टम? आइसोलेटेड, जिसके अंदर अलग अलग चार्ज पार्टिकल हैं। मान लो एक चार्ज पार्टिकल है, इस पर फाइव कूलम चार्ज है, ये एक और चार्ज पार्टिकल, इस पर टू कूलम चार्ज है और इस पर माइनस थ्री कूलम चार्ज है। तो इस वाले सिस्टम का जो टोटल चार्ज बना, क्यू वन पहला चार्ज, क्यू टू दूसरा चार्ज, क्यू थ्री तीसरा चार्ज, यानी कि five plus two minus three, पाँच और दो सात में से तीन गए, कितना चार्ज बना इस बॉडी का, क्यू कूलम। अब हमने क्या करा, इस बॉडी को हिलाना जुलाना शुरू कर दिया, बहुत तेजी तेजी से इसको हिलाया, और इस, और ये नॉन कंडक्टिंग मटेरियल था, इंसुलेटेड बॉडी थी, ये इंसुलेटेड लेयर है इसके ऊपर, यानी कि चार्ज इससे बाहर नहीं जा सकता, अलग अलग चार्ज पार्टिकल थे। अब इसको जब हमने हिलाया तो मान लो इसके अंदर का चार्ज हो गया माइनस थ्री, इसके अंदर का चार्ज हो गया प्लस टू, अब इसका चार्ज कितना होगा अगर हम ये फाइंड आउट करें, तो Q is equal to इसका भी charge Q1 plus Q2 plus Q3, Q1 minus three, ये प्लस टू, और ये चार्ज हमें पता नहीं, हमने Q मान लिया, ये नया चार्ज आ गया। बट अगर ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है, एक ऐसा सिस्टम है जो बाहर के कॉन्टेक्ट से बिल्कुल कटा हुआ है, तो जितना चार्ज इस, इसका होगा उतना ही चार्ज इसका होगा, क्योंकि Q can not be, charge can not be created not destroy, यानी कि four is equal to minus three, अगर हम इसको सॉल्व कर रहे थे तो Q dash minus three plus two, यानी कि ये था माइनस वन प्लस क्यू, तो ये बना माइनस वन प्लस क्यू, तो ये फाइव कूलम बन गया क्यू, यानी कि जो तीसरी बॉडी है यहाँ पर जो चार्ज आएगा, यहाँ पर ये कितना चार्ज आएगा, फाइव कूलम। तो ध्यान रखेंगे जितना बॉडी का चार्ज पहले था उतना ही बॉडी का चार्ज बाद में रहेगा। अगर एक आइसोलेटेड सिस्टम है, charge can not be created nor destroy. And charge, ये जो, ये जो प्रॉपर्टी है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज जो मैं तुमको बता रहा था, इस प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें तो एनसीईआरटी बुक ये कहती है कि ये जो प्रॉपर्टी हमको मिली it is experimentally found, it is experimentally found in NCERT कि charge is conserve but it is theoretically not true. तो चार्ज एक्सपेरिमेंटली फाउंड हुआ है, हमने देखा है, एनसीईआरटी बुक में लिखा है कि चार्ज जो है क्या होता है, कंजर्वेटिव इन नेचर। इसके बाद एक और प्रॉपर्टी हम चार्ज की पढ़ेंगे, quantization of charge. Quantization of charge ये हम आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे। पार्ट टू हमारा होगा क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। इस वीडियो में तुम्हें क्या क्या याद रखना है कि चार्ज जो होते हैं हमारे पास, इंट्रोडक्शन इलेक्ट्रोस्टैटिक हम पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की ब्रांच है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की दो ब्रांच है, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक एक इलेक्ट्रोडायनामिक्स। इलेक्ट्रोस्टैटिक में जब हम पढ़ेंगे चार्ज इन रेस्ट, इलेक्ट्रोडायनामिक में हम पढ़ेंगे चार्ज इन मोशन। चार्ज क्या होता है, मैटर की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, ठीक। उसके बाद में चार्ज जैसे मास इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, ऐसे चार्ज भी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी। चार्ज को ग्रीक से पता चला, 600 बीसी में पता चला, जब मटेरियल के अंदर के अट्रैक्शन रिपल्शन की प्रॉपर्टीज देखी गई। Charge always has mass, symbol होता है चार्ज का क्यू, एसआई यूनिट होती है कूलम। चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी है और हम इसमें पढ़ेंगे कि किसी बॉडी के अंदर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन होते हैं जिसकी वजह से चार्ज आता है। टाइप्स ऑफ चार्ज पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं। सेम चार्ज हमेशा आपस में रिपेल करते हैं, अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट करते हैं। चार्ज और मास में डिफरेंस देखें तो चार्ज हमेशा हमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है, मास पॉजिटिव होगा। चार्ज इंडिपेंडेंट ऑफ स्पीड होता है and mass independent of speed नहीं होता। उसके बाद कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पढ़ेंगे, charge can not be created not destroy. और उसके बाद हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी अपनी दूसरी वीडियो में पढ़ेंगे, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। अगर ये हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।